Hello everyone, welcome to back my channel. आज मैं घरेलू ubtan face pack इस्तेमाल करने के फ़ायदे के बारे में बताऊंगा। धूल, गंदगी और थकान आपकी त्वचा को बेजान बना देता है। ऐसे में त्वचा को एक उचित देखभाल करना बहुत ही ज़रूरी है। तो प्राकृतिक गुणों से भरपूर ubtan face pack बनाने की विधि, इसके लिए आपको चाहिए चंदन एक चम्मच, बेसन दो चम्मच, दूध दो चम्मच, हल्दी पाउडर दो चम्मच। एक बाउल में चंदन, बेसन, दूध और हल्दी पाउडर को डालकर एक साथ अच्छी तरह से मिला ले और पेस्ट बना ले। फिर इस पेस्ट को अपनी उंगलियों की मदद से मिश्रण को त्वचा पर अप्लाई करें और हल्के हाथों से एक मिनट तक मसाज दें। फिर बचे हुए मिश्रण को भी आप गला, गर्दन, हाथ, पाँव पर अच्छे से लगा लें। पंद्रह से बीस मिनट तक लगाए रखने के बाद सूख जाए तो साफ कर लेना है। ubtan को त्वचा से हटाने के लिए सबसे पहले चेहरे को पानी से गीला कर ले और धीरे धीरे सर्कुलर मोशन में उंगलियों की मदद से त्वचा को साफ करें। इसमें हल्दी है। हल्दी एक्नी और ब्रेकआउट जैसी समस्या को दूर करता है। हल्दी में एंटीबैक्टीरियल, एंटीफंगल और एंटीऑक्सीडेंट गुण त्वचा से कील मुहासे, दाग धब्बे, टैनिंग और डार्क सर्कल जैसी समस्या दूर करने के साथ त्वचा की रंगत में सुधार करने में भी मदद करता है। इसमें चंदन है। चंदन लगाने से स्किन की चमक बरकरार रहती है। इसके इस्तेमाल से कील मुहासे और दाग धब्बे भी कम होते हैं, जिससे आपके चेहरे पर चमक दिखने लगती है। इसमें कच्चे दूध है। कच्चे दूध बेहतरीन टोनर है, मॉइस्चराइज करता है स्किन को, एंटी एजिंग को दूर करता है, नेचुरल सनस्क्रीन का काम करता है। इसमें बेसन है। बेसन डेड स्किन सेल को दूर करता है, गंदगी और अशुद्धि को भी हटा देता है। ubtan को आप रोज़ाना लगा सकते हैं। इसे लगाने से आपकी स्किन निखर जाएगी। अगर आपकी स्किन ज़्यादा ऑयली है तो बेसन की जगह मुल्तानी मिट्टी ऐड कर सकते हैं। मैंने और भी होम रेमेडी मेरे चैनल पर अपलोड किया है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है।